तो आज है 29 अक्टूबर और आज का मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर लेकर आया हूँ। आज का PDF नीचे डिस्क्रिप्शन से आप डाउनलोड कर सकते हैं और लास्ट में दो क्विज करूंगा जिसका आंसर आपको नीचे कमेंट में लिखना है। अब चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले फटाफट 28 अक्टूबर के करंट अफेयर का दो मिनट में रिवीजन कर लेते हैं। और फ्रेंड्स, वीडियो के लास्ट में प्रीवियस मंथ से भी टॉप टेन करंट अफेयर का रिवीजन कराऊंगा, तो वीडियो का अंत तक जरूर देखना। अब चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन, हाल ही में किस देश ने भारतीय कारोबारियों और पर्यटकों के लिए बिना वीजा के देश में प्रवेश की मंजूरी दे दी है? ब्राजील ने। हाल ही में किस राज्य ने मो परिवार नामक पहल की शुरुआत की है? ओडिशा ने इस पहल की शुरुआत की है। राष्ट्रीय बागवानी बोर्ड यानी नेशनल हॉर्टिकल्चर बोर्ड के नए प्रबंध निदेशक कौन बने हैं? बी श्रीनिवास। हाल ही में भारत ने किन दो देशों के साथ ट्रांस बॉर्डर कंजर्वेशन पार्क की स्थापना के लिए एमओयू पर हस्ताक्षर किया है? भूटान और नेपाल के साथ। हाल ही में चर्चा में रहा कोलंबो घोषणा किससे संबंधित है? सतत नाइट्रोजन प्रबंधन से संबंधित है। योगा ग्रैंड माँ के नाम से मशहूर हाल ही में किस योग शिक्षिका का निन्यानवे वर्ष की आयु में निधन हो गया? इनका नाम था वी नानम्मल। इन्हें योगा ग्रैंड माँ के नाम से जाना जाता था। 29 से 31 अक्टूबर तक फ्यूचर इन्वेस्टमेंट इनिशिएटिव फोरम के तीसरे संस्करण का आयोजन कहाँ किया जाएगा? सऊदी अरब की कैपिटल रियाद में। इसी फोरम में भाग लेने के लिए 29 अक्टूबर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सऊदी अरब के दौरे पर जाएंगे। वीरेंद्र सिंह यादव किस देश में भारत के नए राजदूत बने हैं? इराक में। भारत में पहली बार जैव प्रौद्योगिकी से संबंधित ग्लोबल बायो इंडिया समिट 2019 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? नई दिल्ली में इसका आयोजन किया जाएगा। मुक्तेश कुमार परदेसी किस देश में भारत के नए उच्चायुक्त नियुक्त हुए हैं? समोआ में। अब चलिए आज का करंट अफेयर स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन, हाल ही में जलवायु परिवर्तन पर उनतीसवीं बेसिक मंत्री स्तरीय बैठक 2019 का आयोजन कहाँ किया गया था? इसका आयोजन किया गया था चीन की कैपिटल बीजिंग में। ऑप्शन डी सही उत्तर है। तो 25 से 26 अक्टूबर को उनतीसवीं बेसिक मंत्री स्तरीय बैठक का आयोजन बीजिंग में किया गया था। अच्छा, इस बैठक में भारत का प्रतिनिधित्व कौन किए थे? प्रकाश जावड़ेकर। प्रकाश जावड़ेकर वर्तमान में केंद्रीय पर्यावरण मंत्री हैं, ठीक है। और ये जो बैठक हुआ था इसकी अध्यक्षता किसने की थी? चीन के पर्यावरण मंत्री हैं एच ई ली गैंजी, उन्होंने इस बैठक की अध्यक्षता की थी, ठीक है। यहाँ पे जो आप बेसिक देख रहे हैं ये चार देशों का संगठन है, ठीक है।
बी से ब्राज़ील, एस से साउथ अफ्रीका, आई से इंडिया, सी से चाइना। ठीक है, इन चारों देशों का संगठन है बेसिक, जिसका गठन किया गया था 28 नवंबर 2009 को। Next, Formula One Mexican Grand Prix 2019 का खिताब किसने जीता है? ये खिताब जीत लिया है लुइस हैमिल्टन। ऑप्शन ए सही उत्तर है। लुइस हैमिल्टन कहाँ के हैं? इंग्लैंड के हैं और ये मर्सिडीज कार के ड्राइवर हैं। तो इस वर्ष का इन्होंने मैक्सिकन ग्रैंड प्रिक्स का खिताब जीत लिया है। इस तरह से लुइस हैमिल्टन के इस सीजन की ये दसवीं जीत और कैरियर की तिरासीवीं जीत है। इस वर्ष इन्होंने बहुत सारे फार्मूला वन रेस जीते हैं। मैं सबका रिवीजन करा रहा हूं, ध्यान से सुनिए। इस वर्ष का इन्होंने Chinese Grand Prix, Monaco Grand Prix, Canadian Grand Prix, Hungarian Grand Prix, Spanish Grand Prix, British Grand Prix, French Grand Prix और बहरीन ग्रैंड प्रिक्स का खिताब जीता है। ऑप्शन में और भी नाम दिख रहे हैं, ये सभी के सभी फार्मूला वन ड्राइवर हैं, जैसे कि सेबेस्टियन वेटल, ये जर्मनी के फार्मूला वन ड्राइवर हैं और इन्होंने इस वर्ष सिंगापुर ग्रैंड प्रिक्स का खिताब जीता है। वहीं वाल्टेरी बोटास, ये फिनलैंड के हैं और इस वर्ष अभी तक इन्होंने तीन ग्रैंड प्रिक्स का खिताब जीते हैं, Japanese Grand Prix, Australian Grand Prix तथा अजरबैजान ग्रैंड प्रिक्स। वहीं मैक्स वर्स्टेपन, ये बेल्जियम के हैं और इस वर्ष इन्होंने अभी तक दो ग्रैंड प्रिक्स का खिताब जीते हैं, Austrian Grand Prix and German Grand Prix. अब चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। गोल्फ टूर्नामेंट का जोजो चैंपियनशिप 2019 का खिताब किसने जीता है? जोजो चैंपियनशिप 2019 का खिताब जीत लिए हैं टाइगर वुड्स। ऑप्शन सी सही उत्तर है। इस तरह से टाइगर वुड्स की ये बेरासीवीं पीजीए टूर खिताब है और इसी के साथ इन्होंने अमेरिका के सैम स्नेड के बराबरी कर ली है। सैम स्नेड अमेरिका के पूर्व गोल्फ खिलाड़ी हैं। उन्होंने अपने करियर में बेरासी बार पीजीए टूर खिताब अपने नाम किया था, उन्हीं के बराबरी कर लिए हैं टाइगर वुड्स। ऑप्शन में जितने भी नाम हैं ये सभी के सभी गोल्फ खिलाड़ी हैं, ठीक है। और इस वर्ष इन्होंने भी कुछ ना कुछ खिताब जीते हैं, जैसे कि शेन लॉरी, ये कहाँ के हैं? आयरलैंड के हैं और इस वर्ष इन्होंने गोल्फ टूर्नामेंट का द ओपन का खिताब जीता है। वहीं जस्टिन जस्टिन थॉमस, ये यूनाइटेड स्टेट यानी अमेरिका के हैं। इस वर्ष इन्होंने बीएमडब्ल्यू चैंपियनशिप का खिताब जीत लिया है। वहीं गैरी वुडलैंड, ये भी अमेरिका के हैं और इस वर्ष इन्होंने गोल्फ टूर्नामेंट का यूएस ओपन का खिताब जीत लिया है। तो ध्यान में रखिए, एक यूएस ओपन जो है टेनिस टूर्नामेंट है और एक है गोल्फ टूर्नामेंट का यूएस ओपन। ये खिताब जीते हैं गैरी वुडलैंड, ये अमेरिका के हैं।
अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री दिलीप पारिख का बेरासी वर्ष की आयु में निधन हो गया? ये गुजरात के पूर्व मुख्यमंत्री थे, हाल ही में इनका निधन हो गया है। ये गुजरात के कौन से मुख्यमंत्री थे ये ध्यान में रखिएगा, ये तेरहवें मुख्यमंत्री थे। अक्टूबर उन्नीस सौ संतानवे से लेकर मार्च उन्नीस सौ अंठानवे तक ये गुजरात के सीएम थे दिलीप पारिख। हाल ही में इनका निधन हो गया है। अब यहाँ पे हम जान लेते हैं फटाफट गुजरात के बारे में। गुजरात जो है भारत का सबसे लंबी तटीय रेखा वाला राज्य है और तीन राज्यों से इसकी सीमा लगती है, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश और राजस्थान। गठन हुआ था 1 मई 1960 को। क्षेत्रफल के हिसाब से छठे नंबर पे, जनसंख्या के हिसाब से नौवें नंबर पे है। साक्षरता दर है अठहत्तर दशमलव जीरो तीन प्रतिशत, लिंगानुपात है नौ सौ उन्नीस। ये सभी आंकड़े 2011 के जनगणना के अनुसार हैं। कैपिटल गांधीनगर। मुख्यमंत्री हैं विजय रूपानी, राज्यपाल हैं आचार्य देवव्रत। लोकसभा सीट 26, राज्यसभा सीट 11, विधानसभा सीट एक सौ बिरासी, जिलों की संख्या 33 है। राजकीय पशु है एशियाई शेर, राजकीय पक्षी सारस, राजकीय वृक्ष आम, राजकीय फूल गलगोटा। यहाँ के मुख्य न्यायाधीश हैं विक्रमनाथ डांडिया तथा गरबा। यहाँ के प्रमुख लोक नृत्य हैं Gir national park, black buck national park, Vansda national park तथा मरीन नेशनल पार्क, सभी गुजरात में है। मरीन नेशनल पार्क को ही गल्फ ऑफ कच्छ के नाम से भी जाना जाता है। सरदार सरोवर डैम नर्मदा नदी, उकाई डैम ताप्ती नदी तथा धरोवी डैम साबरमती नदी पर स्थित है। नेक्स्ट, पुरुष युगल वर्ग में यहाँ पे ग होगा। पुरुष युगल वर्ग में बैडमिंटन का फ्रेंच ओपन सुपर 750 का खिताब किसने जीता है? ये खिताब जीत लिए हैं मार्कस एफ गिदोन तथा केविन एस सुकामुल्जो की जोड़ी ने। ये जोड़ी कहाँ की है? इंडोनेशिया की जोड़ी है और इस जोड़ी ने भारतीय जोड़ी को हराकर फ्रेंच ओपन सुपर 750 का खिताब जीत लिया है। किस भारतीय जोड़ी को इन्होंने हराया है? सात्विक साईराज रैंकी रेड्डी तथा चिराग शेट्टी की जोड़ी को। अब यहाँ पे एक पॉइंट बता रहा हूं, ध्यान से सुनिए। इसी वर्ष अगस्त माह में सात्विक साईराज रैंकी रेड्डी तथा चिराग शेट्टी की जोड़ी ने थाईलैंड ओपन जीतकर पहला सुपर 500 का खिताब जीता था। तो इन दोनों की जोड़ी ने इसी वर्ष बैडमिंटन का थाईलैंड ओपन का खिताब जीता था पुरुष युगल वर्ग में। सात्विक साईराज रैंकी रेड्डी आंध्र प्रदेश से बिलोंग करते हैं, वहीं चिराग शेट्टी महाराष्ट्र से बिलोंग करते हैं। नेक्स्ट, लोनली प्लेनेट के अनुसार 2020 के लिए दुनिया का सबसे अच्छा पर्यटक स्थल के रूप में किस राज्य को तीसरा स्थान प्राप्त हुआ है? मध्य प्रदेश को तीसरा स्थान प्राप्त हुआ है। ऑप्शन बी सही उत्तर है। आपको बता दें कि ये जो रैंक जारी किया गया है, पांच पैमानों पर यह रैंकिंग जारी की गई है। ठीक है, ये पांच पैमाने कौन से हैं? वन्यजीव, ऐतिहासिक धरोहर, भवन निर्माण कला के नमूने, तीर्थ स्थल तथा सबकी पसंद का खाना। इन्हीं पांच पैमानों पर यह रैंकिंग जारी की गई है। तो पूरे विश्व में मध्य प्रदेश, जो भारत का दिल कहा जाता है, ये तीसरे स्थान पर है। पहले स्थान पे कौन सा स्थल है? भूटान। और दूसरे स्थान पे इंग्लैंड है और तीसरे स्थान पे मध्य प्रदेश है। अब आंसर हो गया मध्य प्रदेश। फटाफट इसके बारे में जान लेते हैं। मध्य प्रदेश की सीमा भारत के पांच राज्यों को छूती है: महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश, राजस्थान और गुजरात। बीच में आप एक रेखा देख रहे हैं, ये कौन सी रेखा है? ये है कर्क रेखा। भारत के कितने राज्यों से होकर गुजरती है? आठ राज्यों से होकर गुजरती है। कौन कौन से राज्य? गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। मध्य प्रदेश का गठन हुआ था 1 नवंबर 1956 को। क्षेत्रफल के हिसाब से दूसरे नंबर पे और जनसंख्या के हिसाब से पांचवें नंबर पे है। साक्षरता दर है उनहत्तर दशमलव तीन दो प्रतिशत। लिंगानुपात है नौ सौ इकतीस। कैपिटल भोपाल। मुख्यमंत्री हैं कमलनाथ। गवर्नर लालजी टंडन। लोकसभा सीट उनतीस, राज्यसभा सीट ग्यारह, विधानसभा सीट दो सौ तीस, जिलों की संख्या बावन है। संजय यादव यहाँ के मुख्य न्यायाधीश हैं, एक्टिंग चीफ जस्टिस हैं संजय यादव। राजकीय पशु है बारहसिंगा, राजकीय पक्षी शाह बुलबुल, राजकीय वृक्ष बरगद, राजकीय फूल सफेद लिली, राजकीय फसल सोयाबीन, राजकीय खेल मलखंब, तेरताली, चारकुला तथा मटकी डांस यहाँ के प्रमुख लोक नृत्य हैं। Bandhavgarh national park, Kanha national park, Panna national park, Satpura national park, Van Vihar national park, Pench national park, Madhav national park तथा डायनासोर नेशनल पार्क सभी मध्य प्रदेश में है। इंदिरा सागर बांध, बारगी बांध, नर्मदा बांध तथा ओमकारेश्वर बांध, ये चारों बांध जो हैं नर्मदा नदी पर हैं और गांधी सागर बांध है ये चंबल नदी पर है। चलिए अगला क्वेश्चन है, बेल्जियम की प्रथम महिला प्रधानमंत्री कौन बनी है? तो बेल्जियम की प्रथम महिला प्रधानमंत्री बन गई हैं सोफी विल्म्स। ऑप्शन सी सही उत्तर है। इस तरह के जो भी क्वेश्चन होते हैं वेरी इंपॉर्टेंट होते हैं, ध्यान में रखिएगा। तो बेल्जियम की प्रथम महिला प्रधानमंत्री बन गई हैं सोफी विल्म्स।
ऑप्शन में और भी नाम दिख रहे हैं, जैसे कि चार्ल्स मिशेल। सोफी विल्म्स से पहले चार्ल्स मिशेल बेल्जियम के प्रधानमंत्री थे। चार्ल्स मिशेल को हाल ही में यूरोपीय परिषद के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। एक दिसंबर को यह पदभार ग्रहण करेंगे। कंचन चौधरी भट्टाचार्य, ये भारत की प्रथम महिला डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस हैं, यानी डीजीपी हैं। ये उत्तराखंड की डीजीपी बनी थी, जिनका हाल ही में यानी अगस्त माह में निधन हो गया है कंचन चौधरी भट्टाचार्य का। वहीं ऑप्शन डी नंबर पे जो है जुजाना कैपुटोवा, ये स्लोवाकिया की प्रथम महिला राष्ट्रपति बनी है इसी वर्ष। इसे भी नोट करना और ध्यान में रखना, ठीक है। अब हम यहाँ पे बात किए हैं बेल्जियम का, इसके बारे में फटाफट जानिए। कैपिटल है ब्रुसेल्स, यहाँ के सम्राट हैं फिलिप, संसद का नाम है फेडरल पार्लियामेंट और मुद्रा का नाम है यूरो। नेक्स्ट, निम्न में से किस खिलाड़ी को हाल ही में Wisden India hall of fame में शामिल किया गया है? तो दो भारतीयों को Wisden India hall of fame में शामिल किया गया है, लाला अमरनाथ और गुंडप्पा विश्वनाथ को। ये दोनों भारत के पूर्व क्रिकेटर हैं, ठीक है। हाल ही में इन्हें Wisden India hall of fame में शामिल किया गया है। नेक्स्ट, विजडन इंडिया अल्मानेक वर्ष के सर्वश्रेष्ठ क्रिकेटर का पुरस्कार किसने जीता है? तो वर्ष का सर्वश्रेष्ठ क्रिकेटर का पुरस्कार जीते हैं जसप्रीत बुमराह, जो भारतीय पुरुष टीम के गेंदबाज हैं, और स्मृति मंधाना, जो भारतीय महिला टीम की खिलाड़ी हैं। इन दोनों ने इस वर्ष का सर्वश्रेष्ठ क्रिकेटर का पुरस्कार जीत लिया है। आपको बता दें कि कुल पांच लोगों को विजडन इंडिया अल्मानेक वर्ष का सर्वश्रेष्ठ क्रिकेटर का पुरस्कार दिया गया है। उन पांचों में से दो भारतीय हैं, जसप्रीत बुमराह तथा स्मृति मंधाना। अन्य तीन विजेताओं का नाम नीचे लिखा हो, देख लीजिए। फखर जमा, ये पाकिस्तान के हैं। कप्तान दिमुथ करुणारत्ने, ये श्रीलंका के हैं। राशिद खान, ये अफगानिस्तान के हैं, ठीक है। इन्हें भी वर्ष का सर्वश्रेष्ठ क्रिकेटर का पुरस्कार प्रदान किया गया है। आपको बता दें कि स्मृति मंधाना जो हैं, ये वर्ष की सर्वश्रेष्ठ क्रिकेटर का खिताब जीतने वाली तीसरी भारतीय महिला क्रिकेटर बन गई हैं। इनसे पहले दो कौन थी? मिताली राज तथा दीप्ति शर्मा। अब चलिए अगला क्वेश्चन है, क्रिकेट कंट्री पुस्तक के लेखक कौन है जिसे विजडन इंडिया वर्ष की सर्वश्रेष्ठ किताब का पुरस्कार मिला है? इस पुस्तक के लेखक हैं प्रशांत किदाम्बी। ऑप्शन बी सही उत्तर है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान में रखिए। क्रिकेट कंट्री जो पुस्तक है, इस वर्ष इसे सर्वश्रेष्ठ किताब का पुरस्कार दिया गया है। तो इस पुस्तक के लेखक हैं प्रशांत किदाम्बी।
ये जो पुस्तक है इसमें भारतीय टीम के इतिहास पर प्रकाश डाला गया है। ऑप्शन में और भी नाम है जैसे कि शाहिद अफरीदी, ये पाकिस्तान के पूर्व क्रिकेटर हैं। इन्होंने एक पुस्तक लिखी है जिसका नाम है गेम चेंजर। वो पुस्तक इसी वर्ष लॉन्च हुई है और काफ़ी फेमस भी रही है, तो ध्यान में रखिए गेम चेंजर पुस्तक के लेखक कौन है? शाहिद अफरीदी। उसी तरह सौरव गांगुली की एक लेटेस्ट बुक है जिसका नाम है a century is not enough. ठीक है, तो a century is not enough पुस्तक के लेखक कौन है? सौरव गांगुली। फ्रेंड्स, तो ये था हमारा आज का करंट अफेयर। वीडियो पसंद आया है तो लाइक और शेयर जरूर करना। अब चलिए प्रीवियस मंथ से टॉप टेन करंट अफेयर का रिवीजन करा देता हूं। ये मार्च महीने का पार्ट सिक्स है। पहला क्वेश्चन, हाल ही में मालदीव ने किस भारतीय बैंक से 800 मिलियन डॉलर ऋण हेतु समझौता किया है? तो एग्जिम बैंक से समझौता किया है मालदीव ने 800 मिलियन डॉलर ऋण के लिए। कजाकिस्तान की संसद ने वर्तमान राजधानी अस्ताना का नाम बदलकर क्या रखा है? नूर सुल्तान इसका नाम रखा गया है, अस्ताना का नाम बदलकर। आपको बता दें कि नूर सुल्तान नजरबायेव कजा कजाकिस्तान के प्रथम राष्ट्रपति थे। 1990 से लेकर 2019 तक ये वहाँ के राष्ट्रपति थे। उन्हीं के सम्मान में अस्ताना का नाम बदलकर नूर सुल्तान रखा गया है। कनाडा की संसद हाउस ऑफ कॉमन्स के सदस्य बनने वाले पहले अश्वेत नेता कौन बने हैं? जगमीत सिंह। संयुक्त राष्ट्र सतत विकास समाधान नेटवर्क की वैश्विक प्रसन्नता रैंकिंग 2019 में भारत की रैंक क्या है? भारत 140वें स्थान पर है। किसने विज्ञान और आध्यात्मिकता के क्षेत्र में 2019 का टेम्पल्टन पुरस्कार जीता है? मार्सेले ग्लीसेर ने। ये कहाँ के हैं? ब्राजील के हैं। किस राज्य के पूर्वी खासी हिल्स जिले में भारत की सबसे गहरी सॉफ्ट गुफा क्रेम उम लौडा की खोज की गई है? मेघालय में। हर वर्ष विश्व जल दिवस कब मनाया जाता है? 22 मार्च को मनाया जाता है। 2019 का विषय ध्यान में रखिएगा, लिविंग नो वन बिहाइंड। 2019 के विश्व जल दिवस का ये विषय है। नासा का ओसिरिक्स रेक्स अंतरिक्ष यान ने किस क्षुद्र ग्रह पर पानी की खोज की है? बेनू क्षुद्र ग्रह पर। 26 मार्च को बेंगलुरु में किसके द्वारा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस फॉर इंडिया सम्मेलन 2019 का आयोजन किया गया था? फेसबुक ने इसका आयोजन किया था। फोन पे के ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? आमिर खान। एक और क्वेश्चन है, 26 से 30 मार्च को कहां पर आयोजित लांगकावी अंतर्राष्ट्रीय मैरीटाइम एक्सपो में पहली बार भारतीय वायुसेना ने भाग लिया था? इसका आयोजन किया गया था मलेशिया में।
अब चलिए पिछले वीडियो में जो क्विज किया था उसका आंसर बता देता हूं। पहला क्वेश्चन था, दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संघ यानी SAARC, S double A R C, SAARC का मुख्यालय कहां पर स्थित है? इसका मुख्यालय काठमांडू में है। सभी लोगों ने आंसर सही दिया था। दूसरा क्वेश्चन था, यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी का मुख्यालय कहां पर स्थित है? इसका भी आंसर सभी लोगों ने सही दिया था, पेरिस में स्थित है इसका मुख्यालय। अब आज का क्विज करता हूं जिसका आंसर आपको नीचे कमेंट में लिखना है। पहला क्वेश्चन, भारत भ्रमण करने वाला प्रथम चीनी यात्री कौन था? दूसरा क्वेश्चन, रूस और फिनलैंड की सीमा रेखा का क्या नाम है?